फिल्म अभिनेता Shah Rukh Khan के बेटे aryan khan को बड़ी मुश्किलों के बाद आखिरकार राहत मिल ही गई। ड्रग्स मामले में उन्हें गुरुवार को ही जमानत मिल गई थी, लेकिन सारी प्रक्रियाएं पूरी होने में काफी समय लग गया। बीते दिन भी उन्हें जेल से बाहर निकालने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन ऑर्थर रोड जेल में समय से बेल ऑर्डर नहीं पहुंचने की वजह से वो रिहा नहीं हो पाए। तमाम कोशिशों के बाद आखिरकार aryan khan आज जेल से रिहा हो गए।
aryan Khan जेल से रिहा हो गए हैं। मुंबई क्रूज ड्रग्स मामले में छापे के दौरान गिरफ्तार हुए aryan khan 27 दिन बाद Mannat पहुंचे। घर में खुशी का माहौल है। जेल के बाहर Shah Rukh Khan के बॉडीगार्ड आर्यन को लेने के लिए पहुंचे थे। आर्यन जेल से बाहर निकले और सीधे गाड़ी में बैठकर Mannat पहुंचे। उनके जेल से बाहर निकलते ही फैंस के बीच खुशी देखी गई। Mannat पर भी लोगों का जमावड़ा लगा रहा। बता दें कि आर्यन की जमानत JuhiChawla ने ली है। उन्होंने कोर्ट में कहा कि वो आर्यन को बचपन से जानती हैं। आर्यन का विस्तृत बेल ऑर्डर करीब पांच पेज का है, जिसके मुताबिक aryan khan सहित अरबाज और मुनमुन धमेचा को एक लाख रुपए का पर्सनल बॉन्ड भरना होगा। आरोपी इस तरह की किसी गतिविधि में शामिल नहीं होंगे, किसी साथी आरोपी से संपर्क करने की कोशिश नहीं करेंगे, गवाहों को प्रभावित और सबूत से छेड़छाड़ नहीं करेंगे, उन्हें पासपोर्ट सरेंडर करना होगा, कोर्ट में पेंडिंग इस केस से जुड़ा कोई बयान नहीं देंगे, तीनों कोर्ट की इजाजत के बिना देश नहीं छोड़ सकते। इसके अलावा हर शुक्रवार को ग्यारह से दो बजे के बीच मुंबई स्थित ncb दफ्तर में हाजिरी देनी होगी। इन सभी शर्तों को मानना सभी के लिए जरूरी होगा। गौरतलब है कि गुरुवार को ही आर्यन को जमानत मिल गई थी, लेकिन कानूनी प्रक्रियाओं के चलते उन्हें जेल से बाहर आने में देरी हुई। शुक्रवार को भी पूरे दिन aryan khan के घर लौटने का इंतजार होता रहा, लेकिन कल आर्यन जेल से बाहर नहीं आ पाए थे। db live की रिपोर्ट।